और दोस्तों जय हिंद। दोस्तों आप लोगों ने वीडियो के इंट्रो में तो देखा ही होगा कि पाकिस्तानी मीडिया किस तरीके की जाहिलियत पर उतर आई है। तो दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में बहुत ही मज़ा आने वाला है, तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों मैं आप लोगों से सबसे पहले बता दूं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए तीसरे टी ट्वेंटी मैच में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान की टीम को एक बहुत ही बड़ी अंतर से हरा दिया है। न्यूजीलैंड लगातार पाकिस्तान के बॉलरों के खिलाफ 200 से ऊपर रन बना रहा है, उसके बाद पाकिस्तान की टीम हार रही है। अब पाकिस्तानी मीडिया इतने गुस्से में आ गई है कि वो अपने खिलाड़ियों को और कप्तान को गाली देना शुरू कर दिए। पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि जब हम टॉस जीत कर बॉलिंग करके हार ही जाते हैं तो क्यों हमारा कप्तान शाहीन शाह अफरीदी हर मैच में टॉस जीत कर बॉलिंग करता है। दोस्तों ये बात तो मेरे भी समझ में नहीं आती है कि आखिर शाहीन शाह अफरीदी हर मैच में टॉस जीत के बॉलिंग ही क्यों लेता है, जो कि उसे बैटिंग करना तो बाद में आता ही नहीं है, न उसकी टीम को आती है। हर एक मैच में यही देखा गया है कि पाकिस्तान की टीम चेस करते हुए हार गई है। लेकिन एक बार मैं इस पाकिस्तानी मीडिया से ये कहना चाहूँगा जो ये कहते कि हमारी पाकिस्तान की टीम बहुत जाहिल टीम है, तो ये भी उन जाहिलों से कम नहीं है। अबे सालों, यदि तुम्हारी टीम हार ही रही है तो कोई बात नहीं, टीम हारती और जीतती है, कम से कम तुम्हें सपोर्ट तो करना चाहिए। लेकिन तुम लोग तो बिल्कुल पाकिस्तान के टीम के खिलाफ नालायकी पर ही उतर जाते हो। तो दोस्तों चलिए आगे देखते हैं इस वीडियो में और क्या कहना है पाकिस्तानी मीडिया का अपनी टीम के। दोस्तों आप लोगों ने वीडियो में देख ही लिया होगा कि पाकिस्तानी मीडिया किस तरीके से पाकिस्तान की टीम के ऊपर बौखलाई हुई है, और होना भी चाहिए क्योंकि पाकिस्तान की टीम लगातार कई महीनों से हारती हुई चली जा रही है। पाकिस्तानियों को लगभग पिछले तीन महीनों से जीत का मुंह देखने को नहीं मिला है, उन्हें सिर्फ नाराज ही होने को मिलता है क्योंकि पाकिस्तान की टीम हर जगह ही रेल दी जाती है। इनको एक बहुत ही बड़ी उम्मीद थी कि हम लोग न्यूजीलैंड में टी ट्वेंटी में जीतेंगे, क्योंकि ये मानते हैं कि हमारी टीम टी ट्वेंटी की स्पेशलिस्ट टीम है। लेकिन न्यूजीलैंड ने इनको बताया है कि ये टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट नहीं, ये मार खाने के और भीख मांगने के स्पेशलिस्ट हैं, क्योंकि ये टीम कहीं भी जाती है तो कुत्ते की तरह मारी जाती है और जब इनका प्रधानमंत्री कहीं जाता है तो भिखमंगों की तरह दुत्कार कर भगाया जाता है। तो इन दोनों में कोई फर्क नहीं है, पाकिस्तान की टीम में, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री में और भिखमंगों में। दोस्तों पाकिस्तान की टीम तो लगातार हारती हुई चली जा रही है और पाकिस्तान के खिलाड़ी भी नहीं समझ पा रहे हैं कि उनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, जो पाकिस्तानी मीडिया कह रही है कि हमारे खिलाड़ी इस समय टूर पर नहीं जा रहे हैं, क्रिकेट खेलने नहीं जा रहे हैं और रंगरलियाँ मनाने जा रहे हैं, तो इसमें भी कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि हर एक खिलाड़ी तो शादी करके गए हैं, उनको हनीमून मनाने का समय था तो वो क्रिकेट खेलने जा रहे हैं और अपने बीवियों को लेकर जा रहे हैं, तो वो क्रिकेट पर ध्यान दें और उनके साथ टाइम स्पेंड करने पर ध्यान दें, ऐसा कहना है पाकिस्तानी मीडिया का। तो दोस्तों खिलाड़ी तो गए हुए हैं, लेकिन कुछ पाकिस्तानी मीडिया वाले तो बिल्कुल टीम के मैनेजर हफीज़ पर भी उठ रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि हफीज़ पाकिस्तान के पैसों पर हनीमून मना रहा है अपने 20 साल पुरानी शादी का। तो दोस्तों हो कुछ भी, पाकिस्तान की टीम अब हार रही है तो पाकिस्तानी मीडिया वाले कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान की टीम जीतती है तब भी ये उनकी अच्छाई नहीं बताते हैं, फिर भी उनकी बुराई ही करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों का पाकिस्तानी मीडिया के बारे में क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।